नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel learn invest and earn में। मैं हूं आपका दोस्त अमित और आज के वीडियो में करेंगे NIFTY और BANKNIFTY का इंडेक्स एनालिसिस और इसके साथ साथ कुछ ऐसे स्टॉक्स पे चर्चा जहां पर अच्छा खासा मोमेंटम बन सकता है। तो स्टार्ट करते हैं NIFTY से। तो NIFTY को देखिए, अगर आप 15 मिनट के चार्ट पे देखोगे तो NIFTY एक रेंज में चल रहा है। ये मैं कंटिन्यूअसली कई दिन से कह रहा हूँ, इस रेंज में ही है वो, नीचे की तरफ है और ऊपर की ट्रेंड लाइन जो बनाई है इसी हिसाब से NIFTY चल रहा है। अगर यहाँ पर एक चीज़ ऑब्जर्व करेंगे आज, तो NIFTY ने जो कल का हाई लगाया था, ये जो हाई था NIFTY का 14,735 के आसपास, सॉरी 15,735 के आसपास, यहीं से NIFTY नीचे आया था। और उसके बाद आज जब NIFTY इसके आसपास ही खुला है, यहाँ से NIFTY ने नीचे आने की कोशिश की, करीबन 15,670, 680 के आसपास एक बार इसने अपने आप को होल्ड करने की कोशिश की। ये एग्जैक्ट वही लेवल था जहां पर NIFTY क्लोज हुआ था। तो देखिए, मतलब जो क्लोजिंग थी वहीं पे आके वहां से बाउंस किया है। एक बार इस रेजिस्टेंस को टच किया है इसने, जो यहाँ का प्रीवियस हाई था वहां से वापस नीचे आया है और फिर जब एक बार ब्रेकआउट आ गया है तो क्लोजिंग जो हुई है वो ऑलमोस्ट ये जो आप देख रहे हैं, जो मैंने ये लाइन खींची हुई है, इसी के पास आके हुई है। अब इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है ओपन इंटरेस्ट का। अगर मैं आपको ऑप्शन का डेटा दिखाऊं तो यहाँ पर देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि 15,700, 15,650, ये दो लेवल के जो कॉल राइटर्स हैं, अब ये यहाँ से भाग गए हैं। अब यहाँ पर पुट राइटर्स ने अपना दबदबा जमा लिया है। तो अब नीचे की तरफ 15,700 एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग बेस है। मुझे नहीं लगता है कि इस एक्सपायरी में 15,700 के नीचे NIFTY जाते नजर आ रहा है। अगर आएगा भी तो बहुत बड़ी गिरावट नहीं आएगी, एक 30-40 पॉइंट के आसपास आके वो थम जाएगा। क्योंकि देखिए यहाँ पर 15,700, 15,600 और 15,500 तीनों पर जम के कॉल राइटिंग हुई है। तो अगर रफली देखा जाए तो करीब करीब 30 लाख शेयर्स हर जगह हैं। तो अगर मैं 15,500, 600 और 700 को मिला लूँ तो एक लाख, एक करोड़ कॉन्ट्रैक्ट्स यहाँ पर अभी बैठे हुए हैं शॉर्ट साइड में। तो नीचे के साइड एकदम स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, आप उसकी चिंता ही मत कीजिए कि नीचे मार्केट जा सकता है। अब ऊपर की तरफ देखिए, यहाँ पर सबसे मेन क्या है कि 15,700 पर कॉल राइटर्स जो बैठे हुए हैं, 26 लाख कॉन्ट्रैक्ट्स यहाँ पर हैं और ये अब थोड़ा सा मुसीबत में आ सकते हैं, क्योंकि अगर अभी आप NIFTY की क्लोजिंग देखोगे तो ये करीब करीब 735, 740 के आसपास है। अगर कल के फर्स्ट हाफ में, कल TUESDAY रहेगा, तो कल अगर फर्स्ट हाफ में NIFTY 750, 760 के ऊपर टिकने में अगर कामयाब रहता है तो फिर यहाँ पर जो 700 के कॉल राइटर्स हैं ये डेफिनेटली अपनी अनवाइंडिंग स्टार्ट करेंगे और यहाँ से फिर जो ये शॉर्ट्स हैं ये शॉर्ट्स निकल लेंगे और यहाँ पर एक शॉर्ट कवरिंग बन सकती है। तो नज़र बना के चलिए, मुझे लगता है कि निफ्टी में बहुत तेज शॉर्ट कवरिंग आ सकती है। अगर कल के ट्रेडिंग सेशन में 750 के 760 के ऊपर चल गया निफ्टी तो यहाँ पर जो ये शॉर्ट्स हैं ये निकल जाएंगे और फिर निफ्टी के लिए सबसे बड़ा चैलेंज होगा 800 का, जो मुझे लगता है कि इस सीरीज में ये क्रॉस करने की पूरी ताकत दिखाएंगे। तो बायर्स यहाँ पर पूरी ताकत दिखाएंगे ऊपर ले जाने के लिए, जितने भी कॉल राइटर्स हैं इनको ट्रैप करने की कोशिश की जाएगी जिन्होंने शॉर्ट्स किए हैं यहाँ पर। तो नज़र बना के चलिए, निफ्टी में एक अच्छा खासा ट्रेड बन रहा है। तो आपको ट्रेडिंग कैसे करना है, सबसे पहली चीज़ कि अगर आप एग्रेसिव बायर हैं तो फ्यूचर्स में ट्रेड कीजिए। ऑप्शंस में बहुत स्लाइट मूवमेंट हो रहा है प्रीमियम में तो शायद आपको प्रॉफिट ना हो, तो फ्यूचर्स में ट्रेड करके चलिए। यहाँ पर जो आपका स्टॉप लॉस रहेगा बहुत नॉमिनल रहेगा, 770 के ऊपर अगर निकलता है, 760 770 के ऊपर निकलता है तो आप यहाँ सिर्फ 30 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाइए, स्टॉप लॉस लगाइए और यहाँ पर 30 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा के आप आराम से ट्रेड कर सकते हैं। फिर निफ्टी को आप होल्ड कर सकते हैं और अगर कल के ट्रेडिंग सेशन में 770 के ऊपर निकलता है तो कैरी फॉरवर्ड कर लीजिए आप फ्यूचर की पोजीशन। यहाँ आपको 840 850 तक के लेवल्स इस एक्सपायरी में आते दिख सकते हैं। शॉर्ट साइड मैं कहूँगा फिलहाल शॉर्ट के लिए मत सोचिए, क्योंकि नीचे मल्टीपल टाइम्स जैसे आपने देखा ऑप्शन डेटा में भी रजिस्टेंस अच्छा सपोर्ट अच्छा खासा बन रहा है और ये ट्रेंड लाइन के पास भी अच्छा खासा सपोर्ट बनेगा। तो शॉर्ट्स के लिए फिलहाल हम लोग नहीं सोच रहे हैं, हम लोग ट्रेंड के साथ जाएंगे तभी पैसा बनेगा। आप ट्रेंड के अगेंस्ट अगर जाने की कोशिश करोगे तो नहीं हो पाएगा आपसे। अब आते हैं banknifty पर। तो देखिए banknifty एक ट्रेंड में है, एक रेंज में चल रहा है, लेकिन ये रेंज जो है ना ये अभी फिलहाल बहुत बड़ी होती जा रही है, क्योंकि देखिए इनिशियली ये बहुत बड़े बड़े स्विंग्स ले रहा था, अब देखिए एकदम रेंज बाउंड हो गया है। अगर आज का ट्रेडिंग सेशन आप देखोगे तो आज के ट्रेडिंग सेशन में पूरा टाइम banknifty जो है वो बस 200-250 पॉइंट में है, नीचे की तरफ 35,350, ऊपर की तरफ 35,550। तो पूरा टाइम banknifty ने इस रेंज में निकाल दिया है, ये एक रेंज रही है। अब काफ़ी रेंज बाउंड हो गया है, इसके पीछे भी रीज़न है। अगर मैं आपको ऑप्शंस डेटा दिखाऊं तो ऑप्शंस में आपको क्लियरली समझ में आएगा कि banknifty ऊपर क्यों नहीं जा पा रहा है। ये क्लियरली मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे बताता रहता हूं। अगर आप टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दी है। OPTION STRIKERS नाम से एक चैनल है जहां पर हम लोग सिर्फ डेडिकेटेडली ऑप्शंस के बारे में बात करते हैं और learn invest and earn है जिसमें हम लोग बाकी चीज़ों सारी इन ऑल ओवरऑल चीज़ें डिस्कस करते हैं। तो एज पर योर रिक्वायरमेंट्स आप वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए 35,500 पर देखिए कितने ज़्यादा कॉल राइटर्स बैठे हुए हैं और आज भी इसमें अच्छा खासा एडिशन हुआ है। सेम स्ट्राइक प्राइस पर पुट राइटर्स भी आज ऐड हुए हैं, करीबन 3.5 लाख पुट राइटर्स ऐड हुए हैं, करीबन 5 लाख कॉल राइटर्स ऐड हुए हैं। और अगर मैं मंथ इस सॉरी इस वीक का अगर मैं देखूं तो इस वीक के हिसाब से अगर देखा जाए तो थर्सडे की जो एक्सपायरी आने वाली है 10 जून की, इसमें करीबन 20 लाख कॉन्ट्रैक्ट्स बैठे हैं कॉल राइटर्स के साइड में और करीबन 15 लाख पुट राइटर्स बैठे हुए हैं। तो यहाँ पर मैंने जो कल के वीडियो में कहा था वही अभी भी वापस कायम है कि काफ़ी रस्साकसी का मामला है, यहाँ पर बहुत टफ फाइट होने वाली है कॉल राइटर्स और पुट राइटर्स में। इसलिए देखिए आप जब भी नीचे जाने की कोशिश करता है BANKNIFTY, नीचे से ऊपर आ जाता है क्योंकि यहाँ पर पुट राइटर्स बैठे हुए हैं, और जब ऊपर जाने की कोशिश करता है तो ऊपर से प्रेशर आता है। इसलिए पूरा दिन देखिए आज काफ़ी एक मैं कहूँगा स्क्वीज रेंज बाउंड में रहा है 200 पॉइंट के। हो सकता है कल के ट्रेडिंग सेशन में भी आपको इसी तरह मार्केट दिखाई पड़े। अगर 35,500 का लेवल ऊपर की तरफ ब्रेक होता है, और अगर सेफर साइड मैं आपसे कहूँगा कि 35,000, यहाँ लिख देता हूँ 35,575 के ऊपर अगर मेंटेन करता है, 15 मिनट्स की एक कैंडल यहाँ पर क्लोज करती है, तो फिर आप यहाँ से शॉर्ट कवरिंग आते देख सकते हैं। और स्पेशली ये जो कैंडल फॉर्म होनी चाहिए, ये फॉर्म अगर होती है दोपहर में एक डेढ़ बजे के बाद, तो फिर यहाँ पर जो मूवमेंट रहेगा वो थोड़ा सा फास्ट हो सकता है। फिर यहाँ से अगर आप ये, ये अगर लेवल निकलता है तो आप सीधा फिर 750 और 800 के लेवल तक जा सकते हैं, जो आपको पैंतीस आठ सौ तक ले जाएगी। तो नज़र बना के चलिए, यहाँ भी शॉर्ट कवरिंग बन सकती है, लेकिन BANKNIFTY के मुकाबले निफ्टी ज़्यादा स्ट्रांग है, तो निफ्टी में ट्रेड करना प्रीफर कीजिए। अगर आपको BANKNIFTY में ट्रेड करना है तो ऑप्शन हेजिंग कीजिए, हेजिंग करके ट्रेड कीजिए। हेजिंग के अगर आपको ट्रेड चाहिए हैं तो OPTION STRIKERS के हमारे Telegram Channel पर जुड़ सकते हैं, वहां पर हम लोग हेजिंग के ट्रेड्स बताते रहते हैं। अब चलते हैं कुछ स्टॉक्स की तरफ जहां पर हम, हमें लगता है कि कल एक अच्छा खासा मोमेंटम बन सकता है। तो कौन से हैं वो स्टॉक्स? तो देखिए पहले, पहला स्टॉक जो है ये है औरोबिंदो फार्मा। हम इसको कल के लिए भी लेके जा रहे हैं क्योंकि हमें लग रहा है कि यहाँ ब्रेकडाउन आने वाला है, बस ये अपने आप को होल्ड कर रहा है। तो औरो फार्मा पे नजर बना के चलिए, लेवल्स वही है जो मैंने आज बताए थे, कल भी इस पर नजर बना के चलिए, यहाँ पर एक अच्छा खासा ट्रेड बन सकता है। एक्सिस बैंक बहुत बढ़िया चार्ट बन रहा है। अगर BANKNIFTY यहाँ से ऊपर जाता है, 35,500 के लेवल क्रॉस करते हैं, तो एक्सिस बैंक का बहुत बड़ा योगदान रहेगा, क्योंकि देखिए एक्सिस बैंक मल्टीपल टाइम्स इस रेजिस्टेंस को टेस्ट कर रहा है, ऊपर की तरफ नीचे आ, आ नहीं पा रहा है। 740 के आसपास आता है, पिछले 6-7 दिन से यहीं पर कंसोलिडेट कर रहा है। मुझे लगता है कल के ट्रेडिंग सेशन में 755 के ऊपर अगर निकलता है एक्सिस बैंक तो यहाँ पर एक अच्छा खासा ट्रेड बन सकता है। आप डेफिनेटली यहाँ बाइंग करके चल सकते हैं। और अगर 755 के ऊपर निकले तो मैं आपसे कहूँगा एचडीएफसी बैंक और आईसीआईसीआई बैंक पर नजर बना के चलिए, फिर BANKNIFTY आपको अच्छा खासा मूवमेंट दे सकता है। तो ये तीन बैंक हैं जिस पर आपको मेनली फोकस करना है। कोटक बैंक अपना ऑलरेडी एक ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट देके निकल चुका है, तो वहां पर मोमेंटम उतना फास्ट नहीं आएगा। लेकिन ये तीन बैंक जो हैं ये थोड़ा सा कंसोलिडेट कर रहे हैं, फंसे हुए हैं, जब निकलेंगे तो बहुत तेजी से निकलेंगे। इसे नजर बना के चलिए इन तीन बैंक्स पर। कल के लिए एक्सिस बैंक मेरा मेन रडार पे रहेगा। जो नेक्स्ट स्टॉक हमने शॉर्टलिस्ट किया है ये है सिप्ला।
सिप्ला में देखिए किस तरह का पैटर्न बन रहा है। यहाँ से स्टॉक नीचे आया, एक डब्ल्यू पैटर्न फॉर्म करके स्टॉक ऊपर गया, ऑल टाइम हाई के पास वापस आया। लेकिन यहाँ से स्टॉक में ना जो ये मूवमेंट आ रही है, ये देखिए ये राउंडिंग शेप जो होता है ना, ये मुझे पर्सनली लगता है कि एक नेगेटिव पैटर्न है। अगर स्टॉक को आना है तो ऐसे नीचे आ जाए, लेकिन अगर स्टॉक ऐसे घूम के नीचे आ रहा है तो इसका मतलब स्टॉक ज़्यादा वीकनेस की तरफ अपनी साइंस दिखा रहा है। मुझे लगता है कल के ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पर आपको एक डाउनफॉल दिखेगा। ये सेम पैटर्न है जो हमने डॉक्टर रेड्डीज में दो या तीन दिन पहले कहा था, बहुत बढ़िया प्रॉफिट हुआ था, बीस पच्चीस पॉइंट हमें मिले थे। यहाँ पर भी हमें एक अच्छा खासा पैटर्न दिख रहा है। हमें लगता है कि यहाँ पर 935 के नीचे अगर निकलता है तो यहाँ पर हम शॉर्ट करके चलेंगे। हमें यहाँ से नीचे आते हुए दिख रहा है और जो सपोर्ट नजर आ रहा है वो करीब करीब 920 के आसपास आ रहा है। तो 10 से 15 पॉइंट का यहाँ पर ट्रेड बनेगा, आराम से ट्रेड मिलेगा, यहाँ पर जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है। मैं अपडेट करता रहूंगा रेगुलरली टेलीग्राम चैनल के ऊपर along with all stop loss and targets. आखिरी स्टॉक जो शॉर्टलिस्ट किया है कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए, ये है कैस्ट्रॉल इंडिया। देखिए कैस्ट्रॉल में कंडीशनल सेल है ये, 130 से स्टॉक ने भागना चालू किया है और तीन ट्रेडिंग सेशन में 155 आ गया है, तो 25 पॉइंट की मूव आई है। 25 पॉइंट की मूव अगर मैं देखूं तो ये 20% रिटर्न हो गया है बस मात्र तीन दिन में। यहाँ पर जो ऊपर से आज थोड़ा सा नीचे सेल ऑफ आके थोड़ा कंसोलिडेट हुआ है, ये 155 इसने हाई लगाया था और यहाँ से एक सौ बावन के आसपास क्लोज हुआ है, एक सौ बावन, एक सौ तिरपन के आसपास। कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर ये 152 के नीचे आता है तो बहुत छोटा सा स्टॉप लॉस लगाऊंगा मैं 153 का, एक पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाऊंगा और सेल करूंगा। टारगेट्स मेरे 150 और 148 के होंगे। तो ये मेरा कंडीशनल होगा एक कि इसमें हमें किस तरह से प्ले करना है। मुझे लगता है कि यहाँ पर एक बार ये रिट्रेसमेंट के लिए नीचे आएगा। स्टॉक बढ़िया है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि स्टॉक अच्छा नहीं है। जिन्होंने पोजिशनल बाय किया है डेफिनेटली वो लोग होल्ड कर सकते हैं। मुझे लगता है स्टॉक एक बार इस लेवल को टेस्ट करके वापस निकलेगा तो फिर इसमें अच्छा खासा एक ऊपर की तरफ मूवमेंट आ सकता है। तो ये थे वो स्टॉक्स जहां हमें लगता है कल एक अच्छा ट्रेडिंग मोमेंटम बन सकता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स देना ना भूलें। Thanks for watching the video. Keep learning, keep investing and keep earning. जय हिंद।